आइए बच्चे एक क्वेश्चन करते हैं। SBTE 2018 का आया हुआ क्वेश्चन है और ये डेफिनेट इंटीग्रल का क्वेश्चन है बेसिकली। बड़े हैं, समझिएगा क्या करेंगे। इसमें दिया हुआ है root under one minus x बटा root under one plus x, root under one minus x बटा root under one plus x जो तुम्हारे पास दिया हुआ है, इसमें x की जगह कुछ पुट करना पड़ेगा आपको, तभी ये सॉल्व होगा। तो x की जगह क्या पुट करते हैं, जब रूट में माइनस एक्स या प्लस एक्स होता है, ये आपको डिफ्रेंसिएशन में सब्स्टिट्यूशन मेथड के चैप्टर में मैंने पढ़ाया था। तो आप यहाँ पे पुट करेंगे क्या, x बराबर कॉस थीटा भी कर सकते हैं, कॉस टू थीटा भी कर सकते हैं, आपकी मर्जी है, ठीक है। तो जब आप इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे dx बटा डी थीटा, तो कॉस टू थीटा का क्या होता है जी, साइन टू थीटा माइनस में और टू आके मल्टीप्लाई हो जाएगा, यानी minus two sine two theta आ गया। तो dx बराबर तुम्हारे पास क्या आ गया, dx बराबर आ गया minus two sine two theta d theta, ठीक है, sine two theta d theta. तो इस dx की जगह पे आप क्या पुट कर देंगे, dx की जगह पे आप पुट कर देंगे यहाँ पर कि minus two sine two theta d theta, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है, जब आपने ये काम किया तो लिमिट तो चेंज होगा बाबू, क्योंकि लिमिट यहाँ पे जीरो से वन में दिया हुआ है और यहाँ पे लिमिट हम लोगों को चेंज करना पड़ेगा। तो लिमिट कैसे चेंज करते हैं उसको समझिए। लिमिट चेंज करने के लिए बेसिकली क्या करते हैं कि x बराबर यहाँ पे लिखेंगे व्हेन x बराबर जीरो, जब x बराबर जीरो है तो यहाँ जीरो रखेंगे x की जगह पे, जीरो बराबर cos टू थीटा, ठीक है। तो cos टू थीटा या cos थीटा जीरो कब होता है वो हम लोगों को देखना पड़ेगा। तो cos टू थीटा बेसिकली आप इसको इधर ले आइए तो टू थीटा बराबर cos इनवर्स जीरो हो जाएगा, cos inverse zero. Cos inverse zero कब होता है जी, cos इनवर्स जीरो होता है पाई बाई टू पे, तो टू जाके नीचे डिवाइड हो गया, पाई बराबर है, थीटा बराबर आ गया पाई बाई चार। ये आ गया मेरा पहला लिमिट कब, जब ये तुम्हारा जीरो था तो पाई बाई चार आ गया तुम्हारा लिमिट। अब दूसरा लिमिट हम लोग चेक करेंगे, दूसरा लिमिट क्या है, वन पे, तो व्हेन x बराबर वन, x बराबर वन तो यहाँ वन रखेंगे, वन बराबर cos टू थीटा, ये चला जाएगा cos इनवर्स वन बराबर टू थीटा, cos इनवर्स वन यानी cos में वन कब होता है बाबू, जीरो पे, तो टू थीटा बराबर जीरो यानी थीटा बराबर जीरो आ गया। यानी जो आपका लिमिट है वो बेसिकली क्या हो गया, पाई बाई चार से लेकर के जीरो तक, पाई बाई चार से लेकर कहाँ तक हो गया बच्चा, जीरो तक हो गया, ठीक है। ये तुम्हारा था two sine theta d theta d x की जगह पे, और यहाँ पे क्या लिखेंगे, रूट अंडर वन, ये रूट के बाहर है, ये पूरा रूट के बाहर है, वन माइनस क्या है तुम्हारा कॉस टू थीटा बटा one plus cos two theta. चलिए अब इसको सॉल्व करेंगे आगे, माइनस है, माइनस पाई बाई चार से जीरो, ये root under one minus cos theta जो है इसके जगह पे आप क्या लिख सकते हो, टू साइन स्क्वायर थीटा, और इसके जगह पे क्या लिख सकते हो, टू कॉस स्क्वायर थीटा। बाहर में क्या है, टू साइन, इसको आप जो टू साइन टू थीटा है इसको आप लिख सकते हो फोर।
Sine theta cos theta d theta. कैसे लिख दिया जी? साइन टू थीटा का फॉर्मूला में तोड़ दिया, two sine theta cos theta, two पहले से था तो फोर हो गया। अब हम इसको बाबू मेरा ये टू से टू कट जाएगा और यहाँ से दोनों बाहर निकलेगा रूट से, तो पाई बाई चार जीरो माइनस पहले से है। उसके बाद आप यहाँ देखिए तो ये दोनों बाहर निकलेगा रूट से, दोनों में रूट है, तो ये हो जाएगा साइन थीटा बटा कॉस थीटा और इंटू फोर भी है तुम्हारा, into sine theta cos theta d theta. तो कॉस थीटा कॉस थीटा तो कट गया, तुम्हारे पास बचा क्या, माइनस फोर, फोर बाहर निकाल देते हैं, पाई बाई चार से zero sine square theta d theta. देखो साइन स्क्वायर थीटा को इंटीग्रेट करना तो आसान है, साइन स्क्वायर थीटा को कैसे इंटीग्रेट करते हैं जी, साइन स्क्वायर थीटा को इंटीग्रेट करने के लिए हम क्या लिखते हैं बाबू, फॉर्मूला याद करो साइन स्क्वायर थीटा के लिए। तो इस, इसमें से साइन स्क्वायर थीटा बेसिकली क्या होता है, one minus cos two theta बटा टू, ठीक है, डी थीटा। तो ये टू और यहाँ से चार कट के फिर से टू बचेगा, तो माइनस टू जीरो से, सॉरी पाई बाई चार से zero, one minus cos two theta, one minus cos two theta और बचा तुम्हारा डी थीटा। देखिए integration यहाँ से बहुत आसान है बाबू, अब आपको कुछ करना नहीं है बेसिकली। अब इंटीग्रेट करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ से माइनस टू पाई बाई चार से जीरो और ये जो वन माइनस है अलग अलग कर लेते हैं, वन को दे देते हैं डी थीटा एक बार, फिर ये माइनस अंदर जाएगा तो minus minus plus two pi by चार से जीरो और ये जो कॉस टू थीटा है cos two theta d theta. अब यहाँ से क्या करेंगे आप सिंपली इंटीग्रेट कर देंगे माइनस टू, ठीक है, और ये जो डी थीटा है, डी थीटा का integration क्या होता है, थीटा पाई बाई चार से zero plus two cos two theta, cos two theta का integration क्या होता है जी, साइन टू थीटा बटा टू, कहाँ से कहाँ तक, पाई बाई चार से जीरो तक। अब यहाँ आप लोअर लिमिट पुट करेंगे, लोअर लिमिट पुट करेंगे क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अपर लिमिट पुट करेंगे माइनस हो जाएगा पाई बाई चार, सॉरी अपर लिमिट पुट किया जीरो हो गया, लोअर लिमिट पुट किया पाई बाई चार हो गया, ठीक है, प्लस टू। अब यहाँ पुट करेंगे, अपर लिमिट पुट करेंगे साइन जीरो, साइन जीरो क्या होता है, जीरो होता है, खत्म हो गया। फिर लोअर लिमिट पुट करेंगे, लोअर लिमिट पुट करेंगे तो माइनस साइन, यहाँ पुट करेंगे तो चार से दो कटेगा, बचेगा पाई बाई टू बटा टू। देखिए यहाँ से माइनस टू से मल्टीप्लाई कीजिएगा, माइनस टू जाके इससे कट जाएगा, बचेगा क्या, plus pi by two plus two into sine pi by two का वैल्यू वन होता है बाबू, तो ये हो गया माइनस वन बाई टू, इसकी वैल्यू वन होती है, तो टू से टू कट गया, बचा pi by two minus one, यही तुम्हारा आंसर हो गया।